हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको कुछ कुकिंग टिप्स बताने जा रहे हैं। Hello friends, welcome back to Jahanvi ki rasoi. Number first, यदि सब्ज़ी में नमक अधिक पड़ गया हो तो सब्ज़ी अधिक तला हुआ हो गया हो तो उसे कम और स्थिर करने के लिए मलाई, दही या फिर ताज़ी क्रीम का उपयोग करें। नंबर दो, दही भल्ले की पिसी दाल में ज़रा सा मैदा मिलाकर फेंटें, दही बड़े सॉफ्ट और टेस्टी बनेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए हम आपको किस चीज़ का वीडियो डालें। हम कुकिंग वीडियो डालते हैं, आप हमारी देख सकते हैं। नंबर तीन, गाजर को कम समय में छीलना हो तो उसे गर्म पानी में पाँच मिनट तक भिगो कर रखें और उसे छीलने से दो मिनट पूर्व उसे ठंडे पानी में डाल दें, जिससे कि आपकी गाजर बहुत ही अच्छे से छिल जाएगी। नंबर चार, आंवले के अचार को देर तक पीला रखने के लिए उसमें ज़रा सी शक्कर डाल दें। नंबर पाँच, बादाम को थोड़ी देर पानी में उबालें तो छिलके आसानी से उतर जाएँगे। नंबर छः, तिल कतली, काजू कतली आदि को पॉलीथीन के अंदर रखकर बेल दें, फिर काटें, सेब खराब नहीं होगा। नंबर सात, हलवे में सूखी चीनी न डालकर शक्कर की चाशनी बनाकर डालें। नंबर आठ, सब्ज़ी का अचार कलर अच्छा कलर लाने के लिए ग्रेट करके थोड़ा सा चुकंदर डाल दें, सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। साबूदाने की अगर आप कोई भी रेसिपी बना रहे हैं, खिचड़ी बना रहे हैं या फिर टिक्की पराठा हो, जो भी हो, साबूदाने को भिगो कर रखने से पहले दो से तीन बार अच्छे से धोकर ही भिगो साबूदाना की बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी। फ्रेंड्स, इसमें जो हमारे नंबर हैं वो गलत पड़ गए, फिर हमने एडिट दोबारा नहीं किया। नंबर दस, इलायची छीलने के बाद छिलके को फेंकें नहीं, चाय की पत्ती के डब्बे में डाल दें। जब भी आप चाय बनाएँगे वो छिलके चाय में डालेंगे, बहुत टेस्ट अच्छा आएगा। अगर आप सब्ज़ी में हरी मिर्च सब्ज़ी में डाल रहे हैं, ज़्यादा तीखी हरी मिर्च और आप काम, कम तीखा खाते हैं तो हरी मिर्च काटते समय उसे, उसके बीज निकाल कर फेंक दें, तीखापन कम हो जाएगा। अगर आप ढाबा स्टाइल दाल खाना चाहते हैं तो एक मिट्टी का साफ़ दिया लेकर गैस पर गर्म करें, उसे दिए में तड़का लगाएँ, टेस्टी और ढाबा स्टाइल बनेगी। जब हम चिप्स या पापड़ स्टोर कर रखते हैं तो कुछ दिनों के बाद उसमें अजीब सी महक आने लगती है। उससे बचने के लिए आप उसमें साबुत लाल मिर्च डालकर स्टोर करें, महक नहीं आएगी। कभी ऐसा होता है कि हम सूखी सब्ज़ी बना रहे होते हैं, उसमें नमक ज़्यादा हो जाए तो आप उसमें थोड़े से बेसन भून कर सब्ज़ी में मिक्स कर दें, सब्ज़ी का टेस्ट भी अच्छा आएगा और नमक भी कम हो जाएगा। दाल बनाने से पहले थोड़ा सा उसे कढ़ाई में डालकर रोस्ट कर लें, दाल ज़्यादा टेस्टी बनेगी, आप हमेशा ऐसे ही बनाना चाहेंगे।
दाल को फ्राई करते समय थोड़ी सी कसूरी मेथी ज़रूर डाल लें। दाल का टेस्ट दोगुना हो जाता है, उभर कर आता है दाल का स्वाद। फ्रेंड्स, प्लीज़ हमारे चैनल पर सपोर्ट कीजिए जिससे कि हम मोनेटाइज हो जाएँ और आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो डाल पाएँ। कुकिंग की वीडियो हम डालते हैं, पूजा पाठ की भी डालते हैं। दूध गर्म करते समय तले में ना लगे, उसके लिए पहले उसमें थोड़ा पानी डालकर उबाल लें। पानी में उबाल आने के बाद उसमें दूध डालकर गर्म करें और तले में दूध कभी नहीं चिपकेगा। पालक पनीर बनाते समय हल्दी ना डालें। हल्दी डालने से पालक पनीर का कलर अच्छा नहीं आता है। सांभर बनाते समय आधा छोटी चम्मच चीनी ज़रूर डालें। इमली का पेस्ट तो डालते ही हैं तो उसका टेस्ट खट्टा मीठा आता है और सांभर का टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। कढ़ी बनाते समय नमक हमेशा उबाल आने के बाद ही डालें, फिर फटने का डर कढ़ी में नहीं रहता है। प्याज को छील कर पानी में 20 मिनट के लिए रख दें, इससे आप बिना आँसू बहाए प्याज काट पाएँगे। अगर आपका प्रेशर कुकर जल गया है तो उसमें पानी भरें और साबुत नींबू लें, उसे काट कर डाल दें, फिर सीटी लगा दें, इससे कुकर नमक चमक जाएगा। अगर कोई नमकीन डिश बना रहे हैं तो जब वो थोड़ी पक जाए तब उसके ऊपर आलू के चिप्स रखकर उसे और थोड़ी देर पकाएँ, इससे आपकी डिश और ज़्यादा क्रंची और टेस्टी हो जाएगी। Thank you for watching.